Hello students, good morning. Welcome to the our channel RDS group of school. Students, आपका half yearly chapter half yearly syllabus में six seven eight seven chapter तक कंप्लीट हो चुका था। एक्सप्लेनेशन, एक्टिविटी, क्वेश्चन आंसर सारी चीज़ें मैंने आपको कंप्लीट करा दी थी। कल की वीडियो मैंने आपको चैप्टर एट का एक्सप्लेनेशन कंप्लीट कराया था। So open your book, chapter eight क्रिया, पेज नंबर फोर्टी फोर। तो स्टूडेंट्स, कल की वीडियो मैंने आपको बताया था कि क्रिया किसे कहते हैं, उसका मूल रूप क्या होता है और धातु किसे कहते हैं, क्रिया के कितने पार्ट होते हैं और किस क्रिया की किस तरह से हम पहचान करते हैं, किन शब्दों से करते हैं। सो स्टूडेंट्स, आई होप आप सभी को एक्सप्लेनेशन समझ में आ गया होगा। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे इस चैप्टर से रिलेटेड क्वेश्चन आंसर और चैप्टर थॉट और एक्टिविटी के बारे में। स्टूडेंट्स, कल हमने बताया था क्रिया के अर्थ या विधि, तो इसमें जो अर्थ और विधि थी ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो इनको एक बार आप सभी फिर से रिवाइज कर लेना। So students, open your notebook and book. Chapter seven complete होने के बाद में हम आपको बताएंगे कि आपको चैप्टर एट के क्वेश्चन आंसर किस तरह से कंप्लीट करने हैं। सो, सबसे पहले हम सभी क्या करेंगे, यहाँ पर डेट डालेंगे आज की। तो फिर डेट डालने के बाद में हम क्या करेंगे, पेज नंबर डालेंगे। फिर हम आप चैप्टर थॉट डालेंगे। तो हमारा चैप्टर थॉट है कर्म ही पूजा है, कर्म ही पूजा है। पार्ट आठ क्रिया, पाठ आठ क्रिया। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्रिया किसे कहते हैं? क्रिया किसे कहते हैं? आंसर देखिए, जो शब्द किसी कार्य के होने या करने का ज्ञान कराते हैं या फिर जो शब्द से किसी कार्य के होने या करने का ज्ञान होता है ज्ञान होता है या ज्ञान कराते हैं, उन्हें क्रिया कहते हैं, उन्हें क्रिया कहते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सकर्मक क्रिया किसे कहते हैं? उदाहरण सहित स्पष्ट करो। सकर्मक क्रिया किसे कहते हैं? उदाहरण सहित स्पष्ट करो। आंसर देखिए, ऐसी क्रिया ऐसी क्रिया जिनका कार्य का फल सीधा कर्म पर पड़ता है, जिनका कार्य का फल सीधा कर्म पर पड़ता है, अर्थात जिसे दूसरे कर्म की आवश्यकता होती है, उसे सकर्मक क्रिया कहते हैं, उसे सकर्मक क्रिया कहते हैं। जैसे रानी आम खा रही है, तो इस सेंटेंस में खा रही है क्या हो जाएगा? क्रिया हो जाएगा, यानी उसका कार्य हो जाएगा। रानी क्या कार्य कर रही है? खा रही है, तो यहाँ पर रानी क्या हो जाएगा? सकर्मक क्रिया हो जाएगा। जैसे रानी आम खा रही है, ऐसी क्रिया जिसका कार्य का फल सीधा कर्म पड़ता है, अर्थात जिसे दूसरे कर्म की आवश्यकता नहीं होती, उसे क्या कहते हैं? सकर्मक क्रिया कहते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अकर्मक क्रिया किसे कहते हैं? उदाहरण सहित लिखिए। अकर्मक क्रिया किसे कहते हैं? उदाहरण सहित लिखिए। तो आंसर देखिए, जिस क्रिया का फल, जिस क्रिया का फल कर्ता पर पड़ता है, कर्ता पर पड़ता है, अर्थात वह क्रिया जिसे किसी दूसरे कर्म की, वह क्रिया जिसे किसी दूसरे कर्म की आवश्यकता नहीं होती, आवश्यकता नहीं होती है, उसे अकर्मक क्रिया कहते हैं, उसे अकर्मक क्रिया कहते हैं। जैसे मोहित लड़ रहा है, जैसे मोहित लड़ रहा है यानी झगड़ा कर रहा है, तो लड़ना क्या हो गया? उसकी अकर्मक क्रिया हो गई। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सकर्मक क्रिया के कितने प्रकार होते हैं?
सकर्मक क्रिया के कितने प्रकार होते हैं? आंसर देखिए, सकर्मक क्रिया के दो प्रकार होते हैं। नंबर एक, एक कर्मक क्रिया। नंबर दो, द्विकर्मक क्रिया। एककर्मक क्रिया। नंबर दो, द्विकर्मक क्रिया। तो एक कर्मक क्रिया में हमारा एग्जाम्पल है, राजू ने बिस्कुट खाया, तो यानी एक कर्म है, यानी एक कार्य है। द्विकर्मक में देखिए, चाची जी ने मुझे एक कमीज दी, तो मुझे और कमीज द्विकर्मक क्रिया यानी दो क्रियाएं हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, धातु किसे कहते हैं? धातु किसे कहते हैं? आंसर देखिए, क्रिया का मूल रूप धातु कहलाता है। क्रिया का मूल रूप धातु कहलाता है। जैसे लिख और धातु से जब हम जोड़ देते तो ना हो जाएगा। लिख को हम धातु से ना में जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा? लिखना हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारा दौड़ धन ना, यानी दौड़ को हम धातु से जोड़ देंगे तो ना हो जाएगा, यानी दौड़ना। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सकर्मक क्रिया किन शब्दों से पहचानते हैं? सकर्मक क्रिया किन शब्दों से पहचानते हैं? आंसर देखिए, क्या, कॉमा किसे, कॉमा किसने, कॉमा कहाँ, कॉमा किसको आदि का उत्तर, आदि का उत्तर हाँ में मिले, आदि का उत्तर हाँ में मिले तो सकर्मक क्रिया होती है, तो सकर्मक क्रिया होती है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि मान लीजिए हम आपको बताएंगे कि जैसे हमारा सेंटेंस था ऊपर, राधा खाना बना रही है, तो राधा खाना बना रही है तो उसका कार्य क्या होगा? बना रही है। तो हम कहेंगे राधा क्या बना रही है, तो आपके पास आंसर होगा राधा खाना बना रही है। गॉट it everyone? तो राधा खाना बना रही है तो किसमें आ जाएगा? सकर्मक क्रिया में। और मान लीजिए हम कह देंगे राधा बना रही है, अब राधा क्या बना रही है तो हमें नहीं पता है तो हमारा किसमें आ जाएगा? अकर्मक क्रिया में, यानी जिसका उत्तर हमें ना में मिलता है वो अकर्मक क्रिया में होता है और जिसका आंसर हमें हाँ हाँ में मिलता है वो सकर्मक क्रिया में होता है। Got it everyone? So students, अब हम बताएँगे इस चैप्टर से रिलेटेड एक्टिविटी। तो आपको इस चैप्टर से रिलेटेड एक्टिविटी बनानी है। आपको क्या करना है, इस तरह से क्या करना है, कोई फ्रूट्स ड्रॉ कर लीजिए या आप कोई सर्किल ड्रॉ कर लीजिए। उसमें क्या करिए, आप ऊपर क्रिया डाल दीजिए और क्रिया के पार्ट लिख दीजिए। गॉट इट एवरीवन? इस तरह से आप क्रिया के पार्ट लिख देंगे और इसे कलर कर देंगे। सो स्टूडेंट्स, आई होप आप सभी समझ गए होंगे कि आपको इस चैप्टर से रिलेटेड क्वेश्चन आंसर और एक्टिविटी किस तरह से कंप्लीट करनी है। अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो आप नीचे दिए कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। Thank you, have a nice day.